Welcome 5th class. आज करेंगे इंग्लिश रीडर में chapter 9 Elephants and Hares. Hares जो है खरगोश की प्रजाति के होते हैं। Deep in the jungle there lived a big group of elephants. घने जंगल में हाथियों का झुंड रहता था। The elephants lived in a certain place besides a pond and did not require venturing out. Venturing होता है घूमना। जो एलिफेंट्स का झुंड था वो किसी एक जगह पर रहता था पॉन्ड के अलावा, और वो जो है ज़्यादा घूमते नहीं थे। There came a time when the pond started drying up due to lack of rain for a few years. ऐसा टाइम आया कि कुछ साल तक जो है बारिश ना होने की वजह से जो पॉन्ड था, जो तालाब था, उसका पानी सूखने लग गया। Some of the elephants met the king of the elephants and said your majesty. कुछ एलिफेंट्स जो थे वो जो हाथियों का राजा था ना उससे मिले और बोले your majesty we do not have any more water, some of our little ones are on the verge of death. कि हमारे पास जो है पानी नहीं है और हमारे जो छोटे बच्चे हैं वो मरने की कगार पे आ गए हैं। We must find some other place which has abundant water. कि हमें जो ऐसा प्लेस ढूंढना पड़ेगा जहाँ पर जो बहुत सारा पानी हो। After thinking for a while the elephant king said I remember a place where there is a very big lake of water, it must still be full of water, let's let us go there. कुछ टाइम सोचने के बाद जो हाथियों का राजा था वो बोलता है कि हाँ मुझे एक, मैं एक जगह जानता हूँ जहाँ पर जो है बहुत सारा पानी है और वहाँ पर अभी भी जो है पानी होगा, चलो वहाँ चलते हैं। Next morning they started to march. After travelling for 5 days and 5 nights the elephants finally reach the place. There was indeed a big lake full of clean water. March होता है कि चलना, किसी एक मैनर में चलना। तो नेक्स्ट मॉर्निंग जो है सबके सब हाथी जो है चलने लगे वहाँ से, और 5 डेज और 5 नाइट तक ट्रैवल करने के बाद जो है उन्हें एक प्लेस मिला जो कि पूरा का पूरा पानी से भरा हुआ था, साफ पानी से भरा हुआ था। There were innumerable holes in the soft earth around the lake in which a group of hares lived. Innumerable होता है कि काउंटलेस, मतलब कि बहुत ज़्यादा जो है वहाँ पर होल्स थे जिसमें जो है हेयर्स रहते थे, मीन्स रैबिट रहते थे। When the elephant saw so much water in the lake they rejoiced and start jumping into the water without a care in the world. जब हाथियों ने देखा कि उस लेक में बहुत ज़्यादा पानी है तो बिना किसी परवाह किए वो जो है उस लेक में अंदर चले गए। All this sudden commotion caused the holes to be destroyed. Many hares were trampled under the elephants. इतनी ज़्यादा जो है वहाँ पर डिस्टर्बेंस हुई तो जो हेयर्स थे ना, जो रैबिट थे होल्स के अंदर, वो जो है वो डर गए। While many died many others were seriously injured. कुछ तो जो है वो मर गए थे हाथियों के नीचे आके, कुछ जो है डर गए थे, कुछ इंजर्ड हो गए थे। But the hares could do nothing to stop this misery, only those who ran away could save themselves. लेकिन जो खरगोश थे वो कुछ नहीं कर पाए, सिर्फ जो वहाँ से भाग गया वही जो है बच गया।
When the elephants left in the evening the hares that had ran away starting returning. जब शाम के टाइम वो हाथी उस लेक से जाने लगे तो जो खरगोश थे वो वहाँ पर वापस आए। They assembled in sorrow, वो दुख में सारे इकट्ठा हुए। One old hare said one old hare said oh dear because of scarcity of water everywhere else the elephants will come here every day. उसमें से जो एक बूढ़ा था ना खरगोश, वो बोलता है कि पानी की कमी होने के कारण यहाँ हाथी जो है यहाँ पर डेली आए करेंगे अब। We must think of something or more of us will get trampled tomorrow. कहता है कि हमें कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, अदरवाइज हम जो है मारे जाएँगे। What can we do against the mighty elephants, we must leave this place to survive. अब वो कहते हैं कि हम इन बड़े हाथियों से कैसे बचेंगे, हमें तो जो है यहाँ से जाना ही पड़ेगा, अगर हम बचना है ना, जीना है तो यहाँ से हमें जाना ही पड़ेगा। One of the hares disagreed, he said friends this is our ancestral home. Ancestral means हमारे पूर्वजों का, एंसेस्ट्रल मीन्स पूर्वज। एक उसमें से खरगोश कहता है कि नहीं, ये हमारे जो पूर्वजों का घर है, if you can frighten the elephants off they will not return. अगर हम उनको डरा देना हाथियों को तो वो यहाँ पर कभी नहीं आएँगे। I can think of a way to frighten them away, we may be only small hares but we are capable of executing my plan. वो कहता है कि हम एक ऐसा रास्ता निकालें कि हम जो है उनको वहाँ से भगा दें हाथियों को। हम छोटे हैं लेकिन फिर भी जो है हम उन हाथियों को यहाँ से भगा सकते हैं। As planned a hare sat on a hillock which was on a path of the elephant. Plan, उन्होंने जो है प्लान बनाया और एक जो है खरगोश उसने क्या करा, एक हिलोक पे जाके वो खड़ा हो गया जहाँ पर जो हाथी आते थे। After while the king of the elephants came with the rest of his herd. कुछ टाइम बाद जो है वो जो हाथी था, हाथी का राजा था, वो आया ग्रुप के साथ अपने। The hair shouted, वो खरगोश चिल्लाया, you wicked elephants, I prohibit you to enter the lake. वो कहता है कि मैं तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि तुम जो है इस लेक में मत आओ। This lake belongs to the moon god, go back at once. ये जो लेक है ये बिलोंग करता है किसका, ये मून गॉड का है और तुम यहाँ से चले जाओ। The king of the elephants was taken aback, but he would not dare to enrage any god either. He asked what message the hare had for him. जो हाथी था वो जो है किसी भी भगवान को जो गुस्सा नहीं करना चाहता था, तो उसने उस खरगोश से पूछा कि उसके लिए क्या मैसेज है। The hare said I am the messenger of the moon god. जो खरगोश था वो बोला कि मैं मून गॉड का मैसेंजर हूँ। He has sent me to inform you that he forbids you from entering his lake. कि उन्होंने जो है मुझे भेजा है आपको चेतावनी देने के लिए कि आपको जो है इस लेक में नहीं आना। Yesterday many hares were trampled due to your visit. कि कल क्या हुआ था कि बहुत सारे जो खरगोश थे वो मर गए थे सिर्फ आपके यहाँ आने से। The hares live under the protection of the moon god and he is very angry with you. जो खरगोश रहते हैं वो मून गॉड की प्रोटेक्शन करते हैं और वो जो है तुम पे बहुत ज़्यादा गुस्सा है, वो जो है तुमसे बहुत ज़्यादा गुस्सा है। If you wish to survive you should not enter the lake again. अगर तुम जीना चाहते हो तो तुम जो है यहाँ पर दोबारा कभी नहीं आओगे। The elephant king kept quiet for some time and then said if that is so tell me where your moon god is and I will go away with my herd once we have asked for his forgiveness. जो हाथियों का राजा था उसने बोला कि अगर ऐसी ही बात है तो तुम मुझे बताओ कि मून गॉड कहाँ है, मैं अपने झुंड के साथ जो है उनसे एक बार माफ़ी मांगूँगा फिर यहाँ से चला जाऊँगा। It was already evening so that the hare said The moon god has come down to his lake to console the families of the hares who got killed yesterday. If you want to meet him come with me. शाम हो चुकी थी, खरगोश बोला कि जो मून गॉड है वो नीचे आ चुके हैं और वो जो हेयर जो खरगोश कल मरे थे ना, उनके लिए जो वो नीचे आए हैं, अगर तुम उनसे मिलना चाहते हो तो मेरे साथ चलो। The clever hare led the king of the elephants of the bank to the bank of the lake from where the reflection of the moon could be seen in the water. जो चालाक खरगोश था वो हाथियों के राजा को जो है लेक के किनारे पर लेकर गया और उसने जो है पानी में चाँद का रिफ्लेक्शन दिखाया उसको। He said he is very aggrieved today, please bow to him silently and leave. वो बोला कि आज ये जो है बहुत उदास है, अपना सर झुकाओ उनके सामने और चले जाओ। You must not disturb his meditation, otherwise he will be furious. कि तुम्हें जो है ये ध्यान लगा रहे हो और तुम्हें जो है इसको डिस्टर्ब नहीं करना है, अदरवाइज जो है ये बहुत ज़्यादा जो है गुस्से में आ जाएँगे। The king of the elephant was wonder struck on seeing the moon in the water. जो किंग था Elephants का वो जो है बहुत ज़्यादा शौक में था उसको देख के। He believed the hare and left trembling as soon as he bowed respectfully. उसने जो है सर झुकाया उसके सामने और उसको जो है खरगोश की बात पे यकीन हो गया और फिर वो जो है वहाँ से चला गया। And so the hares lived happily without being disturbed by the elephants any more. और उसके बाद जो है जो खरगोश का झुंड था वो जो सारे वहाँ पर खुशी से जो रहने लगे।